Hello guys, I am Arpan Gurjar. हम स्टार्ट कर रहे हैं हमारा लेक्चर नंबर फाइव। गाइस, हमने Lecture 4 में क्या पढ़ा था? हमने पढ़े थे हमारे कुछ बिजनेस के ऑब्जेक्टिव्स एंड हमने पढ़ा था प्रॉफिट का क्या रोल रहता है बिजनेस में। तो आज हम हमारे लेक्चर को कंटिन्यू करने वाले हैं, एक नया टॉपिक पढ़ने वाले हैं जो है क्लासिफिकेशन ऑफ बिजनेस एक्टिविटीज, है ना। कौन सा टॉपिक पढ़ने वाला है? Classification of business activities. तो आज के लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले हम हमारे Lecture 4 को रिवाइज कर लेते हैं, ठीक है। हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ा था बिजनेस ऑब्जेक्टिव्स। हमारे कुछ बिजनेस के ऑब्जेक्टिव्स रहते हैं। कौन से ऑब्जेक्टिव्स रहते हैं? सबसे पहला पैसा कमाना। सेकंड हमारी क्या रहती है? सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, सोसाइटी की नीड्स को पूरा करना, कंज्यूमर्स को सेटिस्फाई करना, है ना। हमारे कितने ऑब्जेक्टिव्स रहते हैं? दो। सबसे पहला economic objective, second social objectives, है ना। इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव्स कौन से रहते हैं? पैसे कमाना। हम पैसे कब कमाते हैं? जब हम इकोनॉमिक एक्टिविटीज को परफॉर्म करते हैं। बिजनेस भी क्या है? इकोनॉमिक एक्टिविटी है। बदले में हमें क्या मिलता है? पैसा या मनी is worth. आया समझ में? तो ये हमारा बिजनेस करने का मोटिव क्या रहता है? हमारे बिजनेस करने का एम क्या रहता है? प्रॉफिट अर्न करना, है ना। जब हम प्रॉफिट अर्न करेंगे तभी तो हम मार्केट में सर्वाइव कर पाएंगे, तभी तो हम हमारे बिजनेस की ग्रोथ कर पाएंगे, बिजनेस को ग्रो कर पाएंगे, एक्सपांड कर पाएंगे, है ना। फिर हमने देखे थे इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव्स के कुछ पॉइंट्स है। सबसे पहला अर्निंग प्रॉफिट। हमारे बिजनेस करने का मोटिव भी क्या रहा है? प्रॉफिट अर्न करना। आया समझ में? अगर हमारे बिजनेस की ग्रोथ करवानी है, एक्सपांशन करवाना है, हमारे बिजनेस को बढ़ावा देना है, बढ़ाना है, तो हमें क्या करना पड़ेगा? प्रॉफिट अर्न करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? प्रॉफिट अर्न करना पड़ेगा। सेकेंड क्या था? सर्चिंग न्यू कस्टमर्स। हमें नए कस्टमर्स को ढूंढना है, है ना, नए कस्टमर्स को बनाना है, क्रिएट करना है, एंड हमारे जो एग्जिस्टिंग कस्टमर्स है उन्हें रिटेन करके रखना है, मतलब उन्हें बनाकर रखना है, है ना। नए कस्टमर्स को बनाने के लिए बहुत मेहनत, बहुत मेहनत करनी पड़ती है बिजनेस को, ठीक है। ऐसी नहीं बनते नए कस्टमर्स, उन्हें अच्छी क्वालिटी के गुड्स प्रोवाइड करो, उनको सर्विसेज प्रोवाइड करो, है ना, उनके नीड्स को सेटिस्फाई करो, तब जाकर हमारे नए कस्टमर्स बनेंगे। भरोसा दिलाओ उन्हें, है ना। अगर हमें बिजनेस करना है तो सबसे पहले हमें कंज्यूमर्स का, कस्टमर्स का भरोसा जीतना पड़ता है, तभी हमारे नए कस्टमर्स बनते हैं, तभी वो कस्टमर्स हमारे बिजनेस में रिटेन रहते हैं।
आई इस बात समझ में? फिर थर्ड क्या है, इनोवेशंस। अगर हमारे बिजनेस को ग्रो करना है, हमारे बिजनेस को बढ़ाना है, तो हमें नए इनोवेशंस करने पड़ेंगे, नई टेक्नोलॉजीज को यूज करना पड़ेगा, है ना। आज के जमाने में जो मार्केट कंडीशंस है, जो मार्केट का एनवायरनमेंट है, वो रैपिडली चेंज कर रहा है, इसलिए हमें नई नई टेक्नोलॉजीज को एडॉप्ट करना पड़ेगा, यूज करना पड़ेगा, है ना। प्रोडक्शन करने में, गुड्स को डिस्ट्रीब्यूट करने में, सर्विसेज वैसी प्रोवाइड करनी पड़ेगी। इसलिए हमें नए नए क्या करने पड़ेगी, इनोवेशंस करने पड़ेंगे, जिसके लिए हमें रिसर्च एंड डेवलपमेंट करना पड़ेगा, R and D, market service करने पड़ेगी, नई टेक्नोलॉजीज को क्या करना पड़ेगा, एडॉप्ट करना पड़ेगा, तभी हम हमारे बिजनेस को क्या करवा पाएंगे, ग्रो कर पाएंगे, एंड तभी हम ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट्स कमा पाएंगे। आई बात समझ में? फिर क्या, best possible use of resources, best possible use of resources. हमारे पास जो रिसोर्सेस है उसका बेस्ट पॉसिबल यूज करना है, है ना। उसके कुछ अल्टरनेटिव यूजेस भी रहते हैं जिसे बेस्ट पॉसिबल मैनर में हमें क्या करना है, यूज करना है, बिकॉज हमारे पास जो रिसोर्सेस है वो क्या है, बहुत कम है। आई बात समझ में? तो हमारे पास जितने भी रिसोर्सेस है उसका बेस्ट पॉसिबल यूज करना है, कम से कम वेस्टेज करना है, जिससे क्या होगा, हमारे प्रॉफिट्स बढ़ेंगे। फिर हमने और एक पॉइंट देखा था कि अगर हमारे प्रॉफिट्स को बढ़ाना है, या तो हमारे सेल्स को इंक्रीज करना पड़ेगा, है ना, या तो हमें जो खर्चा लग रहा है, जो कॉस्ट लग रही है, उसे रिड्यूस करनी पड़ेगी। अल्टीमेटली फिर हमारा क्या होगा, प्रॉफिट अपने आप क्या होगा, बढ़ जाएगा। ये क्या थे हमारे कुछ इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव्स है। फिर हमने देखा था कि हमारे कुछ सोशल ऑब्जेक्टिव्स है, कुछ हमारी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज है, सोसाइटी की नीड्स को पूरा करना, है ना, वेलफेयर करना सोसाइटी के लिए, कस्टमर्स को सेटिस्फाई करना, ये क्या हमारे कुछ सोशल ऑब्जेक्टिव्स है। हमने इसके भी कुछ पॉइंट्स देखे थे। सबसे पहला सप्लाइंग क्वालिटी प्रोडक्ट्स, कस्टमर्स को क्या प्रोवाइड करवाना, क्वालिटी के प्रोडक्ट्स प्रोवाइड कराओ, अच्छी क्वालिटी की सर्विसेज प्रोवाइड कराओ एट रीजनेबल प्राइसेस, कम से कम प्राइस पर। बिकॉज कस्टमर्स हमसे क्या चाहते हैं कि उन्हें अच्छी क्वालिटी के प्रोडक्ट्स मिले, अच्छी क्वालिटी की सर्विसेज मिले कम से कम रेट में, तभी तो उनके नीड्स एंड वांट्स क्या हो गए, सेटिस्फाई हो गए। तो वो उनके नीड्स एंड वांट्स को सेटिस्फाई करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, अच्छी क्वालिटी के गुड सर्विसेज रीजनेबल रेट में प्रोवाइड करनी पड़ेगी, जिससे हमारे क्या हो गए, नए नए कस्टमर्स बनेंगे, उससे हमारा बिजनेस ग्रो करेगा, हम ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट कमाएंगे। आई बात समझ में? तो हमें क्या प्रोवाइड करना है, अच्छी क्वालिटी के प्रोडक्ट्स। सेकंड हमने देखा था अवॉइडिंग अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस।
चीट मत करो कस्टमर्स को। अपने कस्टमर्स को अगर बनाए रखना है तो उन्हें कभी भी चीट मत करो, अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिस मत करो, बिकॉज कस्टमर्स क्या है, हमारे मार्केट की किंग है। तो हमारे कस्टमर्स के साथ कभी भी गलत मत करो, है ना, कभी भी उन्हें चीट मत करो। तो ऐसी कोई एक्टिविटीज परफॉर्म मत करो कि जो कस्टमर्स को हार्म करे, कस्टमर्स के लिए गलत हो। ऐसी कभी भी एक्टिविटीज परफॉर्म नहीं करनी चाहिए एक बिजनेसमैन ने। आई बात समझ में? बिकॉज क्यों? क्योंकि हमें कस्टमर्स बनाने ना, हमें कस्टमर्स को क्रिएट करना है। अगर हम पहली बार में अगर हम कोई कस्टमर्स को चीट करते हैं तो क्या वो सेकेंड टाइम हमारे पास आएगा क्या गुड्स को खरीदने के लिए? नहीं आएगा। इससे क्या हो रहा है, हमारे कस्टमर्स टूटेंगे ना। इससे क्या हम ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट कमा रहे हैं क्या? नहीं। हमारे बिजनेस को ग्रो कर पा रहे हैं क्या? नहीं। इसलिए हमें अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस नहीं करनी चाहिए, ब्लैक मार्केटिंग नहीं करनी चाहिए, है ना। कस्टमर्स को गाइड करो, कस्टमर्स को इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करो। आई बात समझ में? तो कभी भी हमें अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस नहीं करना चाहिए, ठीक है। एंड ये चीज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है अगर हमारे बिजनेस को सर्वाइव करवाना है तो, अगर हमारे बिजनेस को ग्रो करवाना है तो, तो कभी भी अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस नहीं करनी चाहिए, ठीक है। फिर एम्प्लॉयमेंट जनरेशन, एम्प्लॉयमेंट जनरेशंस मतलब क्या? बिजनेस क्या एक सोशियो इकोनॉमिक इंस्टीट्यूशन है, मतलब क्या बिजनेस ने क्या क्रिएट करना चाहिए? जॉब्स क्रिएट करने चाहिए। किन किन लोगों के लिए? स्किल्ड एंड अनस्किल्ड पीपल्स के लिए। स्किल्ड जो स्किल्ड पर्संस जो रहते हैं उन्हें एक स्पेसिफिक क्वालिफिकेशंस लगते हैं एंड अनस्किल्ड पर्संस को कोई क्वालिफिकेशंस की रिक्वायरमेंट नहीं है। बिजनेस ने क्या क्रिएट करना चाहिए? जॉब्स क्रिएट करने चाहिए, स्पेशली उन लोगों के लिए जो इकोनॉमिकली बैकवर्ड है, जो अनस्किल्ड पर्संस है, उन्हें कुछ अपॉर्चुनिटीज देनी चाहिए। क्यों? क्योंकि हम क्या कर रहे हैं, हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है? सोशल ऑब्जेक्टिव है ना, सोसाइटी के वेलफेयर के लिए हमें सोचना है, है ना। हमें स्किल्ड पर्संस के लिए भी जॉब्स प्रोवाइड करनी है, उनके पास कुछ स्पेसिफिक क्वालिफिकेशंस होने चाहिए, लेकिन जो अनस्किल्ड पर्संस है उन्हें तो कोई क्वालिफिकेशंस की रिक्वायरमेंट नहीं है, तो उन्हें भी अपॉर्चुनिटीज देनी चाहिए। इससे क्या होगा, हमारे सोशल ऑब्जेक्टिव्स अचीव हो गए, है ना। तो जो इकोनॉमिकली बैकवर्ड लोग हैं, जो इकोनॉमिकली बैकवर्ड है, जो इकोनॉमिकली वीक है, उन्हें भी कुछ अपॉर्चुनिटीज देनी चाहिए, उन्हें भी काम करने की अपॉर्चुनिटीज देनी चाहिए, ठीक है। फिर फोर्थ पॉइंट देखा था वेलफेयर ऑफ एम्प्लॉइज। हमारे ऑर्गेनाइजेशन में, हमारे बिजनेस में कुछ लोग काम करते हैं, है ना, चाहे वो स्किल्ड पर्सन्स रहे या अनस्किल्ड पर्सन्स रहे, उन्हें अच्छे से अच्छा वेलफेयर देना चाहिए। मतलब क्या, अच्छा वर्किंग कंडीशंस प्रोवाइड करो, है ना, अच्छे से अच्छा ड्रिंकिंग फैसिलिटीज प्रोवाइड करो, वाटर ड्रिंकिंग फैसिलिटीज, वर्किंग कंडीशंस अच्छे होने चाहिए, हेल्थ फैसिलिटीज प्रोवाइड करो, मेडिकल फैसिलिटीज प्रोवाइड करो, है ना, उनके वेलफेयर के लिए काम करो कुछ। तो उससे क्या हो गया, एम्प्लॉइज मोटिवेट हो गए, एंकरेज हो गए। जब जब एम्प्लॉइज मोटिवेट होते हैं तो वो अपने आप अच्छे से काम करते हैं, ज्यादा काम करते हैं, बिजनेस के लिए ज्यादा आउटपुट निकाल कर देते हैं। कब? जब आप एम्प्लॉइज के वेलफेयर के बारे में सोचोगे, एम्प्लॉइज को रेगुलर बेसिस पर अपन रेम्यूनरेशन देंगे, रेगुलर, है ना, फेयर रेम्यूनरेशन दोगे। जब आप लेबर्स को फेयर वेजेस दोगे, अच्छे रेट्स दोगे वेजेस के, सीधी सी बात है वो अपने बिजनेस के लिए ज्यादा आउटपुट निकाल कर देंगे। उससे क्या होगा, अपना बिजनेस ग्रो करेगा, हमें ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट्स हो गए, है ना। इसलिए हमें एम्प्लॉइज के वेलफेयर के बारे में भी सोचना चाहिए। ऐसा नहीं कि हम सिर्फ स्किल्ड पर्सन्स, क्या जो स्किल्ड वर्कर्स है सिर्फ उनके बारे में सोच रहे हैं, नहीं, ऐसा नहीं, जो अनस्किल्ड है उनके भी बारे में सोचना चाहिए। आई बात समझ में? फिर हमने फोर्थ पॉइंट देखा था, help to solve social problems. Business ने हेल्प करना चाहिए कि जितने भी सोशल प्रॉब्लम्स है उसे सॉल्व कर पाए। अगर हम बिजनेस कर रहे हैं तो कोई पॉल्यूशन मत ना करो, है ना, कोई वाटर पॉल्यूशन ना करो, कोई एयर पॉल्यूशन ना करो। आई बात समझ में? तो हमें क्या करना चाहिए, अगर हम बिजनेस कर रहे हैं तो जो सोशल प्रॉब्लम्स है जिससे हमारे बिजनेस को कंडक्ट करने से अगर सोसाइटी को प्रॉब्लम हो रही है तो वैसी कोई प्रॉब्लम्स क्रिएट ना करो, उसे सॉल्व करो। आई बात समझ में? ठीक है, आया समझ में? तो बिजनेस कर रहे हो तो हमें क्या करना चाहिए, सोशल प्रॉब्लम्स को सॉल्व करनी चाहिए। फिर हमने देखा था contributing to the welfare of the society, last point. अगर हम प्रॉफिट्स अर्न कर रहे हैं तो हमें कुछ ना कुछ क्या करना चाहिए, कंट्रीब्यूट करना चाहिए अपने सोसाइटी के लिए, वेलफेयर के लिए, है ना। हमारी सोसाइटी के वेलफेयर के लिए हमें क्या करना चाहिए, कुछ ना कुछ कंट्रीब्यूट करना चाहिए। अगर हम एक हाथ से प्रॉफिट्स कमा रहे हैं तो हमें दूसरे हाथ से कुछ ना कुछ कंट्रीब्यूट करना चाहिए हमारी सोसाइटी के वेलफेयर के बारे में, जिससे क्या हो गया, हमारे सोशल ऑब्जेक्टिव्स अचीव हो गए। जब हमारे सोशल ऑब्जेक्टिव्स अचीव हो गए ना, उससे क्या होगा, हमारे नए नए कस्टमर्स क्रिएट हो गए, है ना, जिससे हमारा बिजनेस ग्रो करेगा। ऐसा ही नहीं कि हमें सिर्फ सोशल ऑब्जेक्टिव्स के बारे में ध्यान रखना है, हमें प्रॉफिट्स भी अर्न करना है। लेकिन आप प्रॉफिट्स को कैसे अर्न करोगे, जब आप कस्टमर्स को क्रिएट करोगे, अपने एग्जिस्टिंग कस्टमर्स को आप बनाए रखोगे, तब आप ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट कमाओगे। लेकिन जब आप प्रॉफिट कमाओगे तब हमें हमारी सोसाइटी के बारे में भी तो सोचना है ना, हमारी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज है ना कि कस्टमर्स को सेटिस्फाई करे। जब आप अपने कस्टमर्स को सेटिस्फाई करोगे तभी तो आप ज्यादा प्रॉफिट कमा पाओगे। आई बात समझ में? बिजनेस कैसे किया जाता है?
बिजनेस होता क्या है, हम गुड्स को बाय सेल करते हैं ना, किसको करते हैं? कस्टमर्स को ही ना। हमारे कस्टमर्स को ही हम गुड्स सेल करते हैं ना। जब हमारे कस्टमर्स हमसे सेटिस्फाई हो गए तभी तो हमसे सेकेंड टाइम हम हमसे खरीदेंगे, हमारे पास रिटेन रहेंगे वो कस्टमर्स, तभी तो हम हमारे बिजनेस को क्या करवा सकते हैं, ग्रो करवा सकते हैं। इसलिए हमारे दोनों ऑब्जेक्टिव्स मेन है। पैसे भी कमाना जरूरी है अगर हमें मार्केट में सर्वाइव करना है। अगर हम लॉस में काम करेंगे तो हम कैसे सर्वाइव कर पाएंगे दूसरों के सामने? बिल्कुल भी नहीं। इसलिए प्रॉफिट्स भी अर्न करना जरूरी है, लेकिन साथ साथ में हमें सोशल ऑब्जेक्टिव्स को भी ध्यान रखना जरूरी है। हमारे कस्टमर सेटिस्फाई होने चाहिए, है ना, एंड हमें कुछ ना कुछ कंट्रीब्यूट करना चाहिए हमारी सोसाइटी के लिए, सोसाइटी के लिए, वेलफेयर के लिए हमें कुछ ना कुछ कंट्रीब्यूट भी करना चाहिए। ठीक है, तो ये क्या था, हमारे कुछ ऑब्जेक्टिव्स थे बिजनेस के, कुछ ऑब्जेक्टिव्स है। अगर हमारे बिजनेस को सर्वाइव करवाना है, अगर हमारे बिजनेस को ग्रो करना है, ठीक है, तो हमें ये ऑब्जेक्टिव्स को क्या करना पड़ेगा, ध्यान में रखना पड़ेगा, ये ऑब्जेक्टिव्स को हमें अचीव करने पड़ेंगे। आई बात समझ में? फिर हमने एक पॉइंट, फिर हमने एक टॉपिक देखा था कि प्रॉफिट्स का क्या रोल रहता है हमारे बिजनेस में, प्रॉफिट का क्या रोल रहता है हमारे बिजनेस में। ठीक है, हमने देखा था हर एक बिजनेस का क्या मोटिव रहता है, प्रॉफिट अर्न करना। हर एक बिजनेस का क्या रहता है मोटिव, प्रॉफिट अर्न करना। आई बात समझ में? इसलिए यहां पर लिखा था कि रेवेन्यू कॉस्ट से ज्यादा होनी चाहिए, रेवेन्यू कॉस्ट से ज्यादा होनी चाहिए। ठीक है, हमने एक फॉर्मूला देखा था, profit is equals to revenue minus cost. ठीक है, एक छोटा सा एग्जांपल लिया था हमने कि अगर हमें एक प्रोडक्ट को बनाने के लिए दस रुपए की कॉस्ट लग रही है, दस रुपए का खर्चा लग रहा है, तो हम उसमें अपना प्रॉफिट ऐड करेंगे, है ना। हमने कितना प्रॉफिट ऐड किया था, पांच रुपए। फिर हम वो प्रोडक्ट को कितने रुपए में बेचेंगे, पंद्रह रुपए में। तो हमारी रेवेन्यू कितनी की है, पंद्रह रुपए की। हमको खर्चा कितना लगा है, दस रुपए का, तो हमारा प्रॉफिट कितना है, पांच रुपए का। इसलिए हमेशा हमारा रेवेन्यू कॉस्ट से ज्यादा होना चाहिए, तभी हम बोल सकते हैं कि हमारा बिजनेस क्या अर्न कर रहा है, प्रॉफिट अर्न कर रहा है। अगर कॉस्ट ज्यादा है हमारे रेवेन्यू से तो सीधी सी बात है हमें खर्चा ज्यादा, ज्यादा लग रहा है, है ना, तो हमें लॉस होगा वहां पर। अगर हमें प्रॉफिट अर्न करना है तो हमें कॉस्ट को कम रखना पड़ेगा, हमारे रेवेन्यू ज्यादा होने चाहिए हमारे कॉस्ट से। आई चीज समझ में? फिर हमने कुछ पॉइंट्स देखे थे कि प्रॉफिट का क्या रोल रहता है हमारे बिजनेस में। सबसे पहला देखा था रिटर्न टू इन्वेस्टर्स, मतलब हमारे बिजनेस में जो कोई भी पैसा लगाता है क्या सोचकर लगा, क्या सोचकर लगाता है कि हमें अच्छे खासे रिटर्न्स मिलेंगे। लेकिन आप अपने इन्वेस्टर्स को रिटर्न्स कब दे पाओगे, जब आप ज्यादा प्रॉफिट अर्न करोगे।
है ना। जब आप ज्यादा प्रॉफिट अर्न करोगे तभी तो आप अपने इन्वेस्टर्स को रिटर्न दे पाओगे। अगर आप प्रॉफिट ही अर्न नहीं कर रहे हो, अगर आप पैसा ही नहीं कमा रहे हो, तो अपने इन्वेस्टर्स को क्या रिटर्न दोगे? आई चीज समझने। इसलिए प्रॉफिट अर्न करना बहुत जरूरी है। सेकेंड पॉइंट देखा था research and development. Research and development, अगर हमारे बिजनेस को ग्रो करवाना है तो हमें रिसर्च एंड डेवलपमेंट करना पड़ेगा, टेक्नोलॉजीज को एडॉप्ट करना पड़ेगा, मार्केट सर्विस करने पड़ेंगे। लेकिन रिसर्च एंड डेवलपमेंट कब पॉसिबल है? जब हमारे पास अच्छे खासे प्रॉफिट्स हो गए, जब हम पैसा कमाएंगे। क्योंकि रिसर्च एंड डेवलपमेंट करने के लिए हमें बहुत खर्चा करना पड़ता है। ऐसे नहीं होता रिसर्च एंड डेवलपमेंट, ऐसी इनोवेशंस नहीं किए जाते, बहुत ज्यादा कॉस्ट लगती है, तो उसके लिए हमें प्रॉफिट भी तो अर्न करना पड़ेगा, ठीक है। फिर थर्ड पॉइंट देखा था ग्रोथ एंड एक्सपांशन। अगर हमारे बिजनेस की ग्रोथ करवानी है, अगर हमारे बिजनेस की एक्सपांशन करवाना है, तो हमें प्रॉफिट्स अर्न करने पड़ेंगे। हमने एक पॉइंट देखा था retention of profits. Retention of profits मतलब क्या? हम जो प्रॉफिट्स अर्न कर रहे हैं ना, उसमें से हम थोड़ा सा हिस्सा साइड में रखेंगे। क्यों? क्योंकि अगर फ्यूचर में अगर कुछ ऐसे इवेंट्स आ गए जिसकी वजह से हमारे बिजनेस को रिस्क हो रहा है, तो हम वो रिस्क को क्या कर पाए, टैकल कर पाए, है ना। अगर हमें फ्यूचर में हमारे बिजनेस को ग्रो करवाना है, एक्सपांड करवाना है, लार्ज स्केल पर लेकर जाना है, तो हमें प्रॉफिट्स की जरूरत रहेगी। हमने एक चीज भी देखे थे कि हम क्या हमारे प्रॉफिट्स को, हमारे बिजनेस को प्रिडिक्ट कर सकते हैं क्या कि हम फ्यूचर में प्रॉफिट कितना कमाएंगे, या प्रॉफिट कमाएंगे कि हमारे बिजनेस को लॉस होगा, हमें यह भी नहीं पता, हम प्रिडिक्ट ही नहीं कर सकते। इसलिए हम क्या करते हैं, हम जो आज कमा रहे हैं उसमें से हम थोड़ा सा हिस्सा साइड में निकाल कर रखते हैं, उसे कहते हैं रिटेंशन ऑफ प्रॉफिट्स। हमने जो साइड में निकाल कर रखा ना, वो कभी ना कभी हमें फ्यूचर में काम में आएगा, अगर हमारे बिजनेस को ग्रो करवाने में या एक्सपांड करवाने में, या तो कोई रिस्क है उसे टैकल करने में। लेकिन ये जो साइड में हमने प्रॉफिट्स निकाल कर रखे हैं उसे क्या कहते हैं, रिटेंशन ऑफ प्रॉफिट्स। मतलब हमारे प्रॉफिट्स में से हम कुछ हिस्सा साइड में निकाल कर रखते हैं, तो वो हिस्सा भी क्या है, हमारे इंटरनल सोर्स ऑफ फंड्स का ही है ना, वो हमारे फंड्स का ही इंटरनल सोर्स है ना, वो हमारे बिजनेस के प्रॉफिट्स है ना। आया कि नहीं आया समझ में? पक्का? फिर हमने फोर्थ पॉइंट देखा था इंक्रीज एफिशिएंसी। इंक्रीज एफिशिएंसी, अगर हम प्रॉफिट्स ज्यादा कमाते हैं तो हम रेगुलरली हमारे एम्प्लॉयज को, हमारे लेबर्स को सैलरी एंड वेजेस दे पाएंगे, है ना। तो अगर हम प्रॉफिट्स कमाते हैं तो जो भी हमारे ऑर्गेनाइजेशन है उसकी ओवरऑल एफिशिएंसी इंक्रीज होगी। हम ज्यादा प्रॉफिट कमाएंगे तो हम अच्छे से काम कर पाएंगे। इससे क्या हो रहा है, हमारे ऑर्गेनाइजेशन की एफिशिएंसी इंक्रीज हो रही है।
ठीक है। फिर फिफ्थ पॉइंट देखा था मींस ऑफ लाइवलीहुड, मतलब क्या, अगर हम प्रॉफिट्स कमाएंगे तो हमारा स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग हम बढ़ा पाएंगे, हमारे नीड्स एंड वांट्स को हम बढ़ा पाएंगे। कब? जब हम प्रॉफिट्स अर्न करेंगे। फिर हमने देखा था रिवॉर्ड फॉर रिस्क, हमने देखा था जितना ज्यादा रिस्क उतना ज्यादा रिवॉर्ड, उतना ज्यादा रिटर्न। लेकिन, लेकिन कुछ ऐसे भी रिस्क रहते हैं, कुछ ऐसे भी फैक्टर्स रहते हैं जो हमारे कंट्रोल में नहीं रहते, जो बिजनेसमैन के कंट्रोल में नहीं रहते, है ना कि नहीं। एंड हम ज्यादा प्रॉफिट्स कमा पाएंगे तो हम रिस्क को क्या कर पाएंगे, थोड़ा सा कम कर पाएंगे, थोड़ा सा मिनिमाइज कर पाएंगे। आई बात समझ में? फिर लास्ट पॉइंट देखा था सर्वाइवल, अगर हमें मार्केट में सर्वाइव करना है तो हमें प्रॉफिट्स अर्न करना पड़ेगा, हमारे कस्टमर्स को सेटिस्फाई करना पड़ेगा, कस्टमर्स को खुश रखना पड़ेगा कि नहीं, अगर हमें मार्केट में सर्वाइव करना है। Because आज की जो मार्केट कंडीशन है, आज का जो मार्केट एनवायरनमेंट है वो रैपिडली चेंज हो रहा है, एकदम रैपिडली। तो अगर हमें ये एनवायरनमेंट में, ये कंडीशंस में हमें बने रहना है, हमारे बिजनेस को सर्वाइव करवाना है, तो हमें अच्छे खासे प्रॉफिट्स अर्न करना जरूरी है। वो हम प्रॉफिट्स कैसे अर्न कर पाएंगे? कस्टमर्स की नीड्स को सेटिस्फाई करवा पर, है ना। हमने देखा था अगर हमारे सेल्स को इंक्रीज करेंगे एंड हमारे जो कॉस्ट लग रही है, जो खर्चा लग रहा है, उससे कम कर देंगे, तो अल्टीमेटली ये क्या होगा, हमारे प्रॉफिट्स अर्न करवाएंगे। आई बात समझ में? तो ये क्या थे हमारे प्रॉफिट के कुछ रोल्स थे बिजनेस में, है ना। बिजनेस में प्रॉफिट के क्या रोल्स रहते हैं, ठीक है। तो ये तो हमारे Lecture 4 का हमने थोड़ा सा रिवाइज कर लिया, अच्छे से याद होना चाहिए because ये कुछ टॉपिक्स है जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसलिए हम हर एक लेक्चर में हम हमारे प्रीवियस लेक्चर को क्या करते हैं, रिवाइज करते हैं। बढ़ते हमारे आज के लेक्चर में, हमें आज क्या पढ़ना है, क्लासिफिकेशन ऑफ बिजनेस एक्टिविटीज। हमने देखा था कि हमारे बिजनेस एक्टिविटीज को कितने हिस्सों में बांटा गया, दो हिस्सों में, एक है प्रोडक्शन एंड एक है डिस्ट्रीब्यूशन। प्रोडक्शन का क्या मतलब रहता है, रॉ मटेरियल्स को फिनिश गुड्स में कन्वर्ट करना with the help of machines या मैन पावर्स। एंड प्रोडक्शन का किया जाता है, इंडस्ट्री में किया जाता है। तो इंडस्ट्री क्या है, बिजनेस का एक पार्ट है, है ना। डिस्ट्रीब्यूशन क्या है, कंज्यूमर्स तक गुड्स पहुंचाना किसका काम है, कॉमर्स का काम है, है ना। कौन से गुड्स, जो इंडस्ट्री क्या करती है, बनाकर देती है। कॉमर्स क्या करता है, वो गुड्स को कंज्यूमर्स तक पहुंचाता है, फाइनल कंज्यूमर्स तक पहुंचाता है। तो कॉमर्स क्या करता है, इंटरमीडिएरी का काम करता है ना। मतलब क्या, जो इंडस्ट्री ने गुड्स बनाकर रखे हैं वो गुड्स को लेता है एंड ये गुड्स किसको पहुंचाते हैं, कंज्यूमर्स तक, कस्टमर्स तक।
आई बात समझ में? तो इंडस्ट्री एंड कॉमर्स क्या है? ये बिजनेस के एक पार्ट है। Industry is concerned with the production of goods and services, commerce is concerned with the distribution of goods and services. आई बात समझ में? फिर हम देखते हैं कि इंडस्ट्री क्या है। इंडस्ट्रियल सेक्टर को तीन हिस्सों में बांटा गया है। पहला है primary sector, secondary sector and tertiary sector. ठीक है, देखते हैं हम डिटेलिंग में इंडस्ट्री क्या होता है। Industry implies the economic activity. Industry क्या है? एक इकोनॉमिक एक्टिविटी है जो एक बिजनेस का पार्ट है। बिजनेस क्या है? एक इकोनॉमिक एक्टिविटी है। तो इंडस्ट्री भी कौन सी एक्टिविटी है? इकोनॉमिक एक्टिविटी है। That are associated with the conversion of resources into goods that are ready for use. Industry क्या करती है? रिसोर्सेस को गुड्स में कन्वर्ट करती है जो रेडी फॉर यूज है, है ना, मतलब रॉ मटेरियल्स को फिनिश गुड्स में कन्वर्ट करती है with the help of machines या मैन पावर्स। एंड वो गुड्स जब बनकर तैयार हो जाता है, इसका मतलब वो रेडी फॉर यूज है। आई बात समझ में? This involves production and processing of goods, mining, breeding and rearing of animals. The goods produced may be consumer goods और कैपिटल गुड्स। जो इंडस्ट्री गुड्स बनाती है, या तो वो कैपिटल गुड्स रह सकते हैं या तो वो कंज्यूमर गुड्स रह सकते हैं। Consumer goods are directly consumed by final consumers. जो कंज्यूमर गुड्स रहते हैं वो गुड्स डायरेक्टली कंज्यूमर्स उसे कंज्यूम कर सकते हैं, लेकिन जो कैपिटल गुड्स है उसे हो सकता है कि फर्दर प्रोसेसिंग के लिए भी भेजा जाए। आई चीज समझ में? पक्का कि नहीं? ठीक है। Consumer goods are directly consumed by the final consumer, whereas capital goods are used by another industry for the further production of goods. आई समझ में? The term industry also means, the term industry also means group of firms producing similar or related goods. Industry का मतलब भी क्या है? या तो ग्रुप ऑफ फर्म्स जो सिमिलर प्रोडक्ट्स बनाते हैं या तो जो उससे रिलेटेड गुड्स बनाते हैं, वो भी इंडस्ट्री में आता है। Example, sugar industry refers to all manufacturing units producing sugar from sugarcane. Similarly, electronic industry would include all firms producing electronic goods, है ना। तो इंडस्ट्री टर्म का क्या मतलब है? ऐसी कोई ग्रुप ऑफ फर्म्स जो सिमिलर प्रोडक्ट्स बनाते हैं या तो रिलेटेड प्रोडक्ट्स बनाते हैं, वो भी इंडस्ट्री कहलाए जाते हैं। It also creates service like banking, hotel, insurance and tourism etcetera.
इंडस्ट्रियल सेक्टर में और एक सेक्टर है, कौन सा? टर्शियरी सेक्टर, जो क्या प्रोवाइड करवाता है हमें? सर्विस प्रोवाइड करवाता है प्राइमरी एंड सेकेंडरी सेक्टर को, ठीक है। Industry creates form utility. Industry क्या क्रिएट करती है? फॉर्म यूटिलिटी क्रिएट करती है। सबसे पहले देखते हैं कि ये यूटिलिटी क्या होता है। यूटिलिटी क्या होता है? यूटिलिटी का मतलब क्या रहता है? Want satisfying power of a commodity. एक कमोडिटी की कितनी सेटिस्फाइंग पावर है कि वो अपने कंज्यूमर को सेटिस्फाई करवा पाए। लेकिन ये यूटिलिटी डिपेंड करती है person to person, place to place. आई चीज समझ में? बिकॉज मेरे लिए जो यूटिलिटी रहेगी शायद वो आपके लिए ना हो, आपके लिए जो यूटिलिटी रहेगी मेरे लिए ना हो, क्योंकि यूटिलिटी का क्या मतलब है? Satisfying power of a commodity. मतलब एक कमोडिटी का कितना सेटिस्फाइंग पावर है कि जो उसे यूज कर रहा है उसे सेटिस्फाई कर पाए। जैसे अभी मैं पढ़ा रहा हूं, ठीक है, तो मुझे ये पेंसिल की जरूरत है, है ना, तो ये पेंसिल मेरे लिए क्या बन जाएगी? यूटिलिटी बन जाएगी। आई चीज समझ में? तो जैसे आप अभी पढ़ रहे हो, है ना, अपने सेलफोन में आप लेक्चर्स देख रहे हो, तो अभी के लिए सेलफोन आपके लिए क्या है? यूटिलिटी है, है ना। वो आपके क्या करवा रहा है? आपको सेटिस्फाई करवा रहा है, है ना। तो यूटिलिटी का क्या मतलब रहता है? Satisfying power of a commodity, ठीक है। लेकिन ये डिफर करता है person to person, place to place. अगर मैं बोलूं रेनी सीजन में किसकी ज्यादा यूटिलिटी रहती है? अम्ब्रेला की, रेनकोट्स की। क्या वो समर सीजन में उसकी यूटिलिटी रहेगी क्या? नहीं, रेनी सीजन में ज्यादा यूटिलिटी है। आई चीज समझ में? अगर मैं प्लेसेस की बात करूं तो अभी जम्मू एंड कश्मीर में अभी किस चीज की ज्यादा यूटिलिटी रहेगी? किस चीज की? वुलन क्लोथ्स की, है ना, वहां ठंडी गिर रही है कि नहीं? पक्का। लेकिन अपने यहां पर है क्या? नहीं। आई चीज समझ में? तो वैसे ही समर सीजन में किसकी ज्यादा यूटिलिटी रहेगी? कॉटन क्लोथ्स की, पक्का। तो यूटिलिटी क्या करती है? डिफर करती है person to person, place to place. वैसे ही इंडस्ट्री क्या क्या क्रिएट करती है? एक फॉर्म यूटिलिटी प्रोवाइड करती है। क्या फॉर्म यूटिलिटी मतलब क्या होता है? एग्जाम्पल, इंडस्ट्री क्या करता है? रॉ मटेरियल्स को फिनिश गुड्स में कन्वर्ट करता है। मतलब अगर एक लकड़ी है, है ना, एक लकड़ी है, उसे एक फिनिश गुड्स में कन्वर्ट करना है, मतलब क्या, उससे एक टेबल बनानी है, तो क्या कर रहा है वो? एक लकड़े को एक फिनिश गुड्स में कन्वर्ट कर रहा है। मतलब एक लकड़े के टुकड़े को वो क्या करता है, अगर एक लकड़े का टुकड़ा है उसे क्या कर रहा है, एक टेबल के फॉर्म में बना रहा है, है ना, एक टेबल बना रहा है, जैसे भी है देख लेना, ठीक है। तो ये क्या कर रहा है, एक फॉर्म यूटिलिटी क्रिएट कर रहा है। मतलब क्या, ये लकड़ी की पहले क्या यूटिलिटी थी क्या? नहीं थी, लेकिन जब उसे एक प्रोडक्ट में कन्वर्ट कर दिया तब इसकी यूटिलिटी बन गई ना, तब ये टेबल की क्या बन जाएगी, यूटिलिटी बन जाएगी, है ना। क्योंकि ये क्या एक प्रोडक्ट है, हमने यूटिलिटी का मतलब देखिए क्या है, satisfying power of a commodity. ये टेबल क्या हो गया, एक कमोडिटी है जो कंज्यूमर्स को सेटिस्फाई करवा पाएगा। आई क्या चीज समझ में? इसलिए इंडस्ट्री क्या करती है, एक फॉर्म यूटिलिटी क्या करती है, क्रिएट करती है। मतलब क्या, एक रॉ मटेरियल को फिनिश गुड्स में कन्वर्ट करती है एंड वो फिनिश गुड्स कंज्यूमर्स क्या कर सकते हैं, उसे यूज कर सकते हैं। मतलब इंडस्ट्री ने क्या किया, एक रॉ मटेरियल को एक ऐसे फॉर्म में बनाया, है ना, एक ऐसे डिजाइन में या एक ऐसे फॉर्म में बनाया जिसकी क्या बन जाएगी, यूटिलिटी बन जाएगी। इसलिए इंडस्ट्री क्या क्रिएट करता है, फॉर्म यूटिलिटी क्रिएट करता है। आए क्या समझ में? It converts the raw material into usable finish products. तब क्या होती है, उसकी यूटिलिटी क्रिएट होती है, मतलब एक फॉर्म यूटिलिटी क्रिएट करवा रहा है, ठीक है। All this is possible with man power या machines power and large capital investments. ये कब पॉसिबल है? आप एक रॉ मटेरियल को फिनिश गुड्स में कब कन्वर्ट करवा पाओगे? जब आप मशीन्स का यूज लोगे, जब आप मैन पावर का यूज लोगे, जब आप ह्यूज कैपिटल इन्वेस्टमेंट्स करोगे, तभी आप ये चीज करवा पाओगे, तभी ये चीज क्या है, पॉसिबल है। Industrial activities are connected in factories, workshop, sheds और even sometimes at home. Industrial activities कहां का कंडक्टेड है, कहां का कंडक्टेड है, फैक्ट्रीज में, या तो कोई वर्कशॉप्स, या तो कोई शेड्स, या तो even at home. It all depends on the size of the industry. ये डिपेंड करता है कि हमारे ऑर्गेनाइजेशन की, हमारे इंडस्ट्री की क्या साइज है। आई चीज समझ में? पक्का? ठीक है। फिर इसलिए इंडस्ट्री में भी divided into three broad categories. हमारे इंडस्ट्री को कितने कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है, हमारे इंडस्ट्रियल सेक्टर को कितने कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है, तीन सेक्टर्स में। सबसे पहला है primary sector, secondary sector and tertiary sector. आई चीज समझ में? ठीक है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि प्राइमरी इंडस्ट्री में क्या होता है। प्राइमरी इंडस्ट्री किसके ऊपर डिपेंड करती है? नेचर या नेचुरल रिसोर्सेज के ऊपर, है ना। प्राइमरी इंडस्ट्री किसके ऊपर डिपेंड करती है? नेचर या नेचुरल रिसोर्सेज के ऊपर। अगर हमें प्राइमरी इंडस्ट्री में काम करना है तो हमारे पास कितने ऑप्शंस अवेलेबल हो जाते हैं? तीन ऑप्शंस। कौन से कौन से? पहला रहता है कौन सा? Agricultural, second extractive and third genetic.
पढ़ते हैं क्या होता है। Primary industry is concerned with nature. Primary industry किसके ऊपर डिपेंड करती है? नेचर के ऊपर डिपेंड करती है। It is nature oriented industry. The products of primary industry may be used as the input of secondary industry. Primary industries are of three types. Primary industry किसके ऊपर डिपेंड करती है? नेचर के ऊपर। एंड प्राइमरी इंडस्ट्री क्या करती है? रॉ मटेरियल्स प्रोवाइड करती है किसे? सेकेंडरी इंडस्ट्री को, है ना। अगर हमें काम करना है प्राइमरी इंडस्ट्री में तो हमारे पास कितने ऑप्शंस अवेलेबल है? Three options. पहला agricultural industry. This this includes farming and cultivation of land. Agricultural industry includes farming and cultivation of lands. The quality of products depend on many factors like fertility of land, climatic conditions, rainfall, etc. Agricultural industry भी किसके ऊपर डिपेंड करती है? नेचर के ऊपर, लैंड एंड वाटर, है ना। फिर सेकंड है एक्सट्रैक्टिव इंडस्ट्री। एक्सट्रैक्टिव इंडस्ट्री का क्या मतलब रहता है? एक्सट्रैक्ट करना, क्या जमीन में से मिनरल्स को निकालना, एक्सट्रैक्ट करना, ये किसका काम है? एक्सट्रैक्टिव इंडस्ट्रीज का काम है। This industries draws out products from natural resources. क्या करती है? नेचुरल रिसोर्सेज से प्रोडक्ट्स को निकालती है, ठीक है। Soil, air and water. Generally the products are in raw form and they are used by manufacturing and construction industries for producing finished goods. Extracting oil, minerals from underground, है ना। जमीन में से क्या निकालना? मिनरल्स को निकालना, ऑयल निकालना, कहां से? जमीन में से, अंडरग्राउंड में से। इसको क्या बोलते हैं? एक्सट्रैक्शन करना, एक्सट्रैक्ट करना। ये कौन करता है? एक्सट्रैक्टिव इंडस्ट्रीज, ठीक है। It may be used in crude form and may be sent to other industries for further processing. जो इंडस्ट्रीज एक्सट्रैक्ट करती है, जो चीज निकालते हैं, जो मिनरल्स निकालते हैं, उसे फर्दर प्रोसेसिंग के लिए आगे भेजा जाता है। फिर थर्ड है जेनेटिक इंडस्ट्री। जेनेटिक इंडस्ट्रीज का क्या काम है? वंश को आगे बढ़ाना। किसके वंश? प्लांट्स, एनिमल्स, बर्ड्स, है ना। इसलिए genetic industries are engaged in reproduction and multiplication of plants and animals. Example animal husbandry, sericultural, horticultural etcetera. इसलिए जेनेटिक इंडस्ट्री किसके साथ कनेक्टेड है? Reproduction of plants and animals, birds, ठीक है। तो ये तीनों इंडस्ट्रीज किसके ऊपर डिपेंड करती है? नेचर के ऊपर डिपेंड करती है। तो ये तीनों इंडस्ट्रीज कहां आएगी? प्राइमरी सेक्टर में, प्राइमरी इंडस्ट्री में, ठीक है। आया समझ में? क्योंकि प्राइमरी इंडस्ट्री किसके ऊपर डिपेंड करता है? नेचर या नेचुरल रिसोर्सेज के ऊपर।
फिर सेकेंड है सेकेंडरी इंडस्ट्री। ये इंडस्ट्री किसके ऊपर डिपेंड करती है? प्राइमरी के ऊपर। क्यों? क्योंकि प्राइमरी क्या प्रोवाइड करवाता है? रॉ मटेरियल्स, इनपुट्स प्रोवाइड करवाता है सेकेंडरी को, एंड सेकेंडरी क्या करता है? वो रॉ मटेरियल्स को फिनिश गुड्स में कन्वर्ट करके देता है with the help of machines या मैन पावर। आया समझ में? इसलिए सेकेंडरी किसके ऊपर डिपेंड करता है? प्राइमरी के ऊपर, एंड प्राइमरी किसके ऊपर डिपेंड करता है? नेचर के ऊपर। आया समझ में? This industries depend on primary industries. They convert the raw materials provided by the primary industries into finished goods. Example, tomatoes provided by the primary industries are used for making sauce and ketchup. टमाटर किधर उगते हैं? प्राइमरी में, है ना, प्राइमरी इंडस्ट्रीज में। प्राइमरी इंडस्ट्रीज क्या करती है? वो टमाटर को सेकेंडरी को प्रोवाइड करती है। सेकेंडरी क्या करता है? वो टमाटर को सॉस या केचप में कन्वर्ट करता है। मतलब क्या? अरे रॉ मटेरियल किसने प्रोवाइड किया? प्राइमरी ने, है ना। सेकेंडरी ने क्या किया? वो रॉ मटेरियल को फिनिश गुड्स में कन्वर्ट किया एंड वो गुड रेडी फॉर यूज है। आई क्या चीज समझ में? वैसे ही अगर सेकेंडरी इंडस्ट्री में काम करना है तो हमारे पास दो ऑप्शन है। पहला है मैन्युफैक्चरिंग, सेकंड है कंस्ट्रक्शन। मैन्युफैक्चरिंग क्या होता है? This industries are engaged in transforming raw materials into finished goods with the help of machines, manpowers. The final goods may be capital goods और कंज्यूमर गुड्स। और ये मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज जो रॉ मटेरियल्स को फिनिश गुड्स में कन्वर्ट करती है, जो फिनिश गुड्स बनकर निकलते हैं वो रेडी फॉर यूज है, है ना। जब ये गुड्स एक बार बन जाता है फिर ये गुड्स को क्या किया जाता है? डिस्ट्रीब्यूशन के लिए आगे भेजा जाता है। डिस्ट्रीब्यूट कौन करता है? कॉमर्स करता है। मतलब क्या, जो इंडस्ट्री से उन्हें गुड्स मिले वो क्या करते हैं? कंज्यूमर्स तक पहुंचाने का काम करते हैं। फिर है कंस्ट्रक्शन कंपनी। कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्रीज क्या काम करती है? Engaged in construction of buildings, dam, bridges, roads, tunnel, canals, metro etcetera. In case of industries, goods can be produced at one place and sold at another place. कुछ ऐसी इंडस्ट्रीज रहती है, कुछ नहीं, हर एक इंडस्ट्रीज ऐसी रहती है जहां गुड्स दूसरी जगह बनाए जाते हैं एंड उसे बेचे कई और जगह पर रहते हैं, है ना। मतलब गुड्स कोई और जगह पर बनाते हैं एंड वो गुड्स को डिस्ट्रीब्यूट बेचा कहीं और जाता है। लेकिन कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री ऐसी इंडस्ट्री है जहां पर goods made and sold by this industries are at one place. This is only industry which creates immovable wealth. ये एक लौती ऐसी इंडस्ट्रीज है जो क्या क्रिएट करती है? इमूवेबल वेल्थ क्रिएट करती है। मतलब क्या, ये कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्रीज क्या करती है? कंस्ट्रक्शन करती है ना, किन किसका? बिल्डिंग्स, डैम्स, ब्रिजेस। क्या ये मूवेबल है क्या? नहीं, इमूवेबल। ठीक है, आए क्या समझ में? फिर थर्ड कौन सा है? टर्शरी इंडस्ट्री। इसको भी क्या बोला जाता है? Service industry.
सर्विस सेक्टर, है ना। टर्शरी सेक्टर को भी क्या बोला जाता है? Service sector. मतलब ये क्या प्रोवाइड करती है इंडस्ट्री? सर्विस प्रोवाइड करती है किसको? प्राइमरी एंड सेकेंडरी को, है ना। प्राइमरी एंड सेकेंडरी इंडस्ट्री को क्या सपोर्ट करता है? सर्विस प्रोवाइड करवाता है। आई क्या चीज समझ में? They provide support services to primary and secondary industry. Services facility, uh, service facilities provided by the these industries, it includes transport, banking, which comes under the traditional category, whereas in modern times industries, uh, tourism industries, entertainment industries are, are also included. ठीक है, आई चीज समझ में? तो टर्शरी इंडस्ट्रीज क्या प्रोवाइड करती है? सर्विसेज प्रोवाइड करती है, इसलिए इसे भी क्या बोला जाता है? सर्विस सेक्टर बोला जाता है या सर्विस इंडस्ट्री बोली जाती है। आई चीज समझ में? पक्का? ठीक है, तो ये क्या था हमारा? इंडस्ट्री था, पक्का। इंडस्ट्री के कितने पार्ट से? तीन पार्ट से, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी। प्राइमरी में काम करना है एग्रीकल्चरल या एक्सट्रैक्टिव या जेनेटिक इंडस्ट्री, ठीक है, जो किसके ऊपर डिपेंड करती है? नेचर या नेचुरल रिसोर्सेज के ऊपर। सेकेंडरी में काम करना है, सेकेंडरी किसके ऊपर डिपेंड करता है? प्राइमरी के ऊपर डिपेंड करता है। क्यों? प्राइमरी क्या प्रोवाइड करती है इनको? रॉ मटेरियल्स प्रोवाइड करती है, ठीक है। एंड सेकेंडरी इंडस्ट्री क्या करता है? रॉ मटेरियल्स को किसमें कन्वर्ट करता है? फिनिश गुड्स में कन्वर्ट करता है with the help of machines या मैन पावर। अगर हमें सेकेंडरी इंडस्ट्री में काम करना है, हमारे पास कितने ऑप्शंस अवेलेबल है? दो, manufacturing and construction. Tertiary industry को भी क्या बोला जाता है? सर्विस इंडस्ट्री या सर्विस सेक्टर। कौन सी टाइप की सर्विसेज प्रोवाइड करती है? Transport, banking, hotel, tourism, entertainment and etcetera. बहुत तरह की सर्विसेज रहती है, ठीक है। आए क्या समझ में इंडस्ट्री? तो इंडस्ट्री क्या है? बिजनेस का एक पार्ट है। इंडस्ट्री किसके साथ कंसर्न्ड है? प्रोडक्शन, ठीक है। अब हम देखते हैं कॉमर्स, बिजनेस का सेकंड पार्ट कॉमर्स। कॉमर्स क्या करता है? कॉमर्स डिस्ट्रीब्यूट करता है क्या? गुड्स एंड सर्विसेज। क्या वो खुद बनाता है क्या? नहीं। जो इंडस्ट्री गुड्स बनाकर देती है वो गुड्स को क्या करता है? डिस्ट्रीब्यूट करता है, मतलब अपने कंज्यूमर्स तक पहुँचाने का काम करता है। मतलब क्या, वो इंटरमीडियरी है। कंज्यूमर कौन, ये सॉरी कॉमर्स कौन है? इंटरमीडियरी का काम कर रहा है, जो कंज्यूमर्स एंड प्रोड्यूसर्स के बीच में, जो प्रोड्यूसर से गुड्स लेता है वही गुड्स फाइनल कंज्यूमर्स तक पहुँचाने का काम करता है।
आई चीज समझ में? Commerce is the part of business activity. Commerce भी क्या है? बिजनेस का एक पार्ट है जो क्या करता है? डिस्ट्रीब्यूट करता है। किस चीज का? गुड्स एंड सर्विसेज का। कौन से गुड्स एंड सर्विसेज? जो इंडस्ट्री बनाकर देती है, जो इंडस्ट्री प्रोड्यूस करके देती है, वो गुड्स एंड सर्विसेज को किधर पहुंचा जाता है? कंज्यूमर्स तक पहुंचा जाता है। किसका काम है ये? कॉमर्स का काम है। Which is concerned with distribution of goods and services produced by industries. The, it includes all those activities which are, which are essential for maintaining a free and uninterrupted flow of goods. Consumer bridges the gap between producers and consumers by exchange of goods and services for money or money's worth. तो कॉमर्स क्या करता है? एक गैप को फिल करता है, मतलब प्रोड्यूसर से गुड्स खरीदता है एंड वो गुड्स कंज्यूमर्स तक पहुंचाता है। किसके बदले में? पैसा या मनीज वर्थ के बदले में। गुड्स को क्या करता है? एक्सचेंज करता है। पैसा या मनीज वर्थ। मनीज वर्थ का मतलब ऐसी कोई चीज जिसे हम बेचकर पैसा कमा सकते हैं, उसके बदले में क्या एक्सचेंज करता है? अपने गुड्स को एक्सचेंज करता है। ठीक है। Commerce is further divided into trade and auxiliaries to trade. इसलिए कॉमर्स फर्दर डिवाइडेड है किसमें? Trade and auxiliaries to trade. Trade का क्या मतलब रहता है? ट्रेड का मतलब क्या रहता है? सबसे पहले हम देखते हैं कि ट्रेड क्या होता है। ठीक है, ट्रेड का क्या मतलब रहता है? Buying and selling of goods and services. लेकिन कौन से गुड्स एंड सर्विसेज? जो इंडस्ट्री बनाकर दे रही है, जो इंडस्ट्री बनाकर दे रही है, ठीक है, वो गुड्स एंड सर्विसेज की हम क्या करते हैं? बाइंग एंड सेलिंग करते हैं। फिर trade denote buying and selling of goods and services. Trade is an exchange of goods and services with money और मनी's वर्थ। ट्रेड मतलब, ट्रेड का करना ही मतलब क्या है? ट्रेड करना ही, ट्रेड का ही मतलब ही क्या है कि अपने गुड्स एंड सर्विसेज को क्या करना, एक्सचेंज करना, किसके बदले में? पैसा या मनी's वर्थ के बदले में। Goods are made available to the consumers in different markets. Trade facilitates transfer of ownership, possession of goods and services from seller to the buyer. Trade क्या फैसिलिटीज प्रोवाइड करवाता है? ट्रेड क्या फैसिलिटेट्स करता है? ट्रेड होता क्या है? Buying and selling of goods and services. जो गुड्स इंडस्ट्री बनाकर देती है वो गुड्स को कंज्यूमर्स तक पहुंचाया जाता है। मतलब ये ट्रेड कितने लोगों के बीच में होता है? दो लोगों के बीच में रहता है। जो एक रहता है वो सेलर रहता है, जो एक रहता है वो कौन रहता है? बायर रहता है। फॉर एग्जाम्पल, मैं अगर ट्रेडिंग कर रहा हूं, मैं क्या करूंगा? इंडस्ट्री से गुड्स को मंगवाऊंगा एंड वो गुड्स को मैं किसे बेचूंगा? बायर को बेचूंगा, मतलब कंज्यूमर्स को बेचूंगा। तो मैं गुड्स को क्या करूंगा? कंज्यूमर्स तक पहुंचाऊंगा, किसके बदले में? पैसे के बदले में। लेकिन ये गुड्स मुझे किधर से मिले? प्रोड्यूसर्स या इंडस्ट्री से मिले।
आए कि नहीं आए समझ में? एंड ये गुड्स को मैं क्या करता हूं, बायर्स तक पहुंचाता हूं। मतलब मैं क्या कर रहा हूं, पहले गुड्स किसके पास थे, मेरे पास थे ना, पहले गुड्स किसके पास थे, मेरे पास। फिर वो गुड्स मैंने किसको प्रोवाइड करवाया, ये बायर को। मतलब मैं क्या कर रहा हूं, अपने गुड्स की ओनरशिप किसे ट्रांसफर कर रहा हूं, अपने कंज्यूमर को, है ना। जब मैंने इससे गुड्स खरीदा तो गुड्स की ओनरशिप किसके पास थी, मेरे पास थी। लेकिन जब मैंने ये गुड्स को बेचा तो साथ में मैंने अपनी ओनरशिप को भी क्या कर दिया, ट्रांसफर कर दिया ना। अरे ओनरशिप मतलब अपनी जमीन जायदाद नहीं, अपनी गुड्स की ओनरशिप। जो गुड्स मेरे पास थे वो गुड्स मैंने अपने कंज्यूमर को पहुंचाया। अब वो गुड्स का ओनर कौन बन जाएगा, वो कंज्यूमर जिसको मैंने गुड्स दिया, है ना। मतलब मैं क्या कर रहा हूं, अपनी ओनरशिप को ट्रांसफर कर रहा हूं। अरे आए कि नहीं आए समझ में? ठीक है, इसको क्या बोलते हैं, ट्रेड बोलते हैं। ठीक है, फिर ट्रेड फर्दर क्लासिफाइड है दो हिस्सों में। पहले एक को बोलते हैं होम ट्रेड एंड सेकंड को बोलते हैं फॉरेन ट्रेड। अगर हमें ट्रेडिंग करना है तो हमारे पास दो ऑप्शन है, एक है होम ट्रेड एंड एक है फॉरेन ट्रेड। अगर हम होम ट्रेड की बात कर रहे हैं, ये कौन सा ट्रेड है, जो ट्रेडिंग, जो buying and selling within the country की जाती है, विद इन द कंट्री, हमारी खुद की कंट्री में अगर हम बाइंग एंड सेलिंग कर रहे हैं उसे कहते हैं होम ट्रेड। होम ट्रेड को ही बोला जाता है इंटरनल ट्रेड, या उसको ही बोला जाता है डोमेस्टिक ट्रेड या नेशनल ट्रेड। आता क्या समझ में? होम ट्रेड को और क्या बोला जाता है, डोमेस्टिक ट्रेड या नेशनल ट्रेड। आया समझ में? या इंटरनल ट्रेड। होम ट्रेड का क्या मतलब, अगर हम हमारी खुद की कंट्री में बाइंग एंड सेलिंग कर रहे हैं विद इन द कंट्री तो उसको क्या कहते हैं, होम ट्रेड कहते हैं। In this trade buying and selling of goods and services take place within the geographical boundaries of a country, मतलब within the country it is conducted with the local currency for the exchange of goods and services. Local currency क्या होता है, हम गुड्स एंड सर्विसेज देंगे तो हमें बदले में क्या मिलेगा, पैसा। लेकिन वो पैसा कौन सी करेंसी में रहेगा, अपनी इंडियन रुपी में। ठीक है, फिर इट इज फर्दर डिवाइडेड. अगर हमें होम ट्रेड करना है तो हमारे पास दो ऑप्शंस अवेलेबल है, पहला है होलसेल ट्रेड एंड सेकंड है रिटेल ट्रेड। अगर हमें लार्ज स्केल पर काम करना है, बड़े स्केल पर काम करना है तो हम काम करेंगे होलसेल का। अगर हम हमें छोटे स्केल पर काम करना है तो हम करेंगे रिटेल का। ठीक है, ठीक है, तो सबसे पहले हम देखते हैं wholesale trade. Wholesale trade, in a wholesale trade goods are purchased and sold in bulk. मतलब हम गुड्स को एकदम बहुत बल्क में खरीदते हैं एंड हम उसे बल्क में बेचते हैं।
मतलब क्या, a wholesaler purchase in large quantities from the producers and sell in small quantities to the retailers. मतलब होलसेल ट्रेड हमें करना है तो हमें लार्ज क्वांटिटी में करना पड़ेगा, लार्ज स्केल पर करना पड़ेगा। मतलब हमें गुड्स को खरीदना पड़ेगा किधर से, प्रोड्यूसर से। प्रोड्यूसर से गुड्स खरीदो और वो गुड्स को रिटेलर को बेचेंगे। आई चीज समझ में कि नहीं? पक्का? He is the link between the producers and the retailers. अब मैं आपको समझाता हूं कि होता क्या है। अगर हम होलसेल का काम कर रहे हैं, ठीक है, हम क्या करेंगे, प्रोड्यूसर से गुड्स को खरीदेंगे, ठीक है, लार्ज बल्क में, लार्ज क्वांटिटी में, पक्का, ठीक है। अगर हम होलसेल का काम कर रहे हैं तो हमें क्या काम करने क्या काम करना पड़ेगा, हमें लार्ज क्वांटिटीज में गुड्स को खरीदना पड़ेगा। किससे? प्रोड्यूसर से। फिर हम क्या करेंगे, हम ये गुड्स को किससे प्रोवाइड करेंगे, रिटेलर्स को प्रोवाइड करेंगे। हम क्या करेंगे, रिटेलर्स को बेचेंगे स्मॉल क्वांटिटीज में। तो हमारा क्या काम रहता है, हम प्रोड्यूसर से एकदम लार्ज क्वांटिटीज में गुड्स को खरीदेंगे एंड ये गुड्स हम किसे प्रोवाइड करेंगे, रिटेलर्स को। तो हम कौन है, एक इंटरमीडिएरी है। सॉरी, हम क्या काम कर रहे हैं, हम प्रोड्यूसर से रिटेलर्स तक गुड्स पहुंचा रहे हैं, है ना। हम किसका काम कर रहे हैं, इंटरमीडिएरी का। मतलब हम किसके लिंक के बीच में, प्रोड्यूसर से गुड्स लेकर हम किसे प्रोवाइड करवा रहे हैं, रिटेलर को प्रोवाइड करवा रहे हैं, ठीक है। इसलिए लिखा है is the link between the producers and the retailers. Wholesale क्या है, बीच में, किसके बीच में, प्रोड्यूसर से और रिटेलर्स के बीच में, ठीक है। फिर सेकंड ऑप्शन रहता है हमारे पास रिटेल ट्रेड का। रिटेल ट्रेड क्या है, एक बिजनेस एक्टिविटी है associated with the sales of goods to the final consumers. Retail क्या करता है, रिटेलर्स क्या करता है, जो रिटेल ट्रेड करता है वो क्या करता है, होलसेलर से गुड्स को खरीदता है एंड ये किसको प्रोवाइड करवाता है, फाइनल कंज्यूमर्स तक। मतलब रिटेलर क्या करता है, होलसेलर से गुड्स को खरीदेगा एंड वो किसे प्रोवाइड करवाएगा, कंज्यूमर्स को, फाइनल कंज्यूमर्स को, ठीक है। Retailer is the one who purchases from the uh, who goods who purchases goods from the wholesaler और समटाइम्स डायरेक्टली फ्रॉम the producers. Compulsory नहीं है कि एक रिटेलर होलसेलर से ही खरीदेगा, अगर उसके कुछ कॉन्टेक्ट्स है, डायरेक्ट कॉन्टेक्ट्स है, तो वो डायरेक्टली किससे खरीद सकता है, प्रोड्यूसर से भी खरीद सकता है। आई चीज समझ में? And sells them in a smaller quantity to the final consumers. Retailer is the link between wholesaler or sometimes manufacturer to the ultimate consumer. तो रिटेलर क्या है, एक लिंक, एक लिंक है किसके बीच का, होलसेलर या प्रोड्यूसर्स।
किसके बीच में? होलसेलर या प्रोड्यूसर्स कंज्यूमर्स को क्या पहुंचाता है? वो गुड्स पहुंचाता है। ठीक है, आया समझ में? तो अगर हमें ट्रेड करना है तो हमारे पास कितने ऑप्शंस अवेलेबल है? दो ऑप्शंस है, एक तो होम ट्रेड करो या तो फॉरेन ट्रेड करो। अगर होम ट्रेड की बात करते हैं, अगर हमें हमारी कंट्री में ट्रेडिंग करना है तो हमारे पास दो ऑप्शंस अवेलेबल हो जाते हैं। पहला रहता है होलसेल ट्रेड एंड सेकंड रहता है रिटेल ट्रेड। अगर हमें होलसेल ट्रेड करना है तो हमें लार्ज क्वांटिटीज में गुड्स को खरीदना पड़ेगा एंड वो गुड्स हमें किसे बेच पाएंगे? रिटेलर्स को, या हो सकता है होलसेलर होलसेलर को सेल आउट कर रहा है। ठीक है, अगर हमें रिटेल ट्रेड का काम करना है तो हमें किसका काम करना पड़ेगा? हमें स्मॉल क्वांटिटीज में क्या करना पड़ेगा? गुड्स को खरीदना पड़ेगा एंड हमें किसे पहुंचाएंगे? हम कंज्यूमर्स तक पहुंचाएंगे। ठीक है, इसे क्या कहा जाता है? एक कमर्शियल एक्टिविटी, एक कॉमर्स एक्टिविटी कही जाती है। ठीक है, फिर हमारे पास सेकंड ऑप्शन अवेलेबल रहता है जिसे कहते हैं फॉरेन ट्रेड या एक्सटर्नल ट्रेड या इंटरनेशनल ट्रेड भी कहते हैं। ठीक है, इसे और क्या कहते हैं? इंटरनेशनल ट्रेड। आया समझ में? तो जब हम फॉरेन ट्रेड की बात करते हैं तो फॉरेन ट्रेड का क्या मतलब रहता है? हम ट्रेडिंग करेंगे अक्रॉस द कंट्री, दूसरी कंट्रीज के साथ जब हम ट्रेड करेंगे तब उसे कहा जाता है फॉरेन ट्रेड। ठीक है, when trade takes place between the different countries it is known as foreign trade. When boundaries of two countries are crossed then different currencies are used. It is further divided as import, export and re-export. Re-export को भी क्या बोला जाता है? इंटरपोर्ट। ठीक है, आई चीज समझ में। अब इंपोर्ट का क्या मतलब रहता है? जो गुड्स फॉरेन कंपनी बनाती है, जो गुड्स फॉरेन में बने जाते हैं, अगर वो गुड्स हम परचेस करते हैं, फॉर एग्जाम्पल अगर कोई गुड्स जो यूएसए में बने थे, अगर वो गुड्स को हम खरीद रहे हैं इंडिया में, है ना, अगर वो गुड्स को हम कहां खरीद रहे हैं? इंडिया में खरीद रहे हैं, तो हम बदले में क्या देंगे? पैसा देंगे, है ना। हम क्या खरीद रहे हैं? गुड्स खरीद रहे हैं। तो ये क्या है? एक इंपोर्ट है। ठीक है, ऐसे गुड्स जो फॉरेन कंट्री में बनाए जाते हैं एंड वो गुड्स को हमारी डोमेस्टिक कंट्री के लिए हम खरीद रहे हैं, है ना, हमारी डोमेस्टिक कंट्री में हम ला रहे हैं, तो उसे क्या कहते हैं? Import of goods. And ये गुड्स को हम क्या करेंगे? हमारी खुद की डोमेस्टिक कंट्री में हम सेल आउट करेंगे, इसे क्या कहते हैं? इंपोर्ट। फिर सेकंड ऑप्शन क्या है? एक्सपोर्ट करना। अब एक्सपोर्ट का मतलब क्या? अगर हम यूएसए को गुड्स प्रोवाइड कर रहे हैं, कौन से गुड्स? जो हमारे इंडिया में बन रहे हैं, हम बदले में क्या लेंगे? पैसा लेंगे। हम क्या प्रोवाइड कर रहे हैं? गुड्स प्रोवाइड कर रहे हैं। मतलब ऐसे गुड्स जो हमारे खुद की डोमेस्टिक कंट्री में बनते हैं, हम वो गुड्स किसको प्रोवाइड कर रहे हैं? कोई और कंट्री को प्रोवाइड कर रहे हैं, इसे क्या कहते हैं? Export trade. देखते हैं import trade. When goods and services are purchased from another country it is called it is called as import trade.
Export trade, when goods and services are sold to foreign buyers then it is called as export trade. And third कौन सा है? इंटरपोर्ट। इसको ही क्या कहा जाता है? री एक्सपोर्ट कहा जाता है, ठीक है। It is the combination of import and export. It involves importing the goods from one country and reselling these goods to another country. मतलब क्या, हम जो काम करेंगे हम एज ए इंटरमीडिएरी काम करेंगे। मतलब क्या, अगर हमने कोई गुड्स यूएसए से खरीदे, ठीक है, हम इंडिया है, हमने गुड्स कहां से खरीदे? यूएसए से, एंड ये गुड्स हम किसको ट्रांसफर करेंगे? फर्दर समझ लो जापान को ट्रांसफर कर रहे हैं। मतलब क्या, हमने यूएसए से गुड्स खरीदे, मतलब हमने क्या किया, इंपोर्ट किया, है ना। हम ये गुड्स को किसको ट्रांसफर कर रहे हैं? जापान को। मतलब हम क्या कर रहे हैं? एक्सपोर्ट कर रहे हैं। मतलब हम किस चीज का काम कर रहे हैं? हम एज ए इंटरमीडिएरी काम कर रहे हैं। हम एक कंट्री से गुड्स को खरीद रहे हैं एंड वही गुड्स हम किसको प्रोवाइड कर रहे हैं? दूसरी कंट्री को। इसको क्या कहते हैं? री एक्सपोर्ट कहते हैं, ठीक है। Example, Indian seller importing goods from Japan and re exporting same goods to Africa, ठीक है। तो अगर हमें ट्रेड करना तो हमारे पास कितने ऑप्शंस अवेलेबल रहते हैं? दो ऑप्शंस, या तो होम ट्रेड कर लो या तो फॉरेन ट्रेड कर लो। एंड ये क्या है? एक कॉमर्स का एक पार्ट है। एंड कॉमर्स का सेकेंड पार्ट कौन सा है? Auxiliaries to trade. Auxiliaries to trade का क्या मतलब रहता है? जो लोग ट्रेड कर रहे हैं, है ना, उन्हें सपोर्ट करना, उन्हें क्या करना, हेल्प करना। ऑक्सिलरीज का ही मतलब क्या रहता है? सपोर्ट करना, मदद करना, हेल्प करना। हमने यहां पर ट्रेडिंग नहीं करने वाले, हम क्या करने वाले हैं? जो इंसान ट्रेड कर रहा है, जो लोग ट्रेडिंग कर रहे हैं, उन्हें मदद करेंगे। Because जो लोग ट्रेड करते हैं ना, उन्हें कुछ डिफिकल्टीज को फेस करना पड़ता है। तो वो डिफिकल्टीज को रिमूव करने के लिए हम क्या करेंगे? ऑक्सिलरीज टू ट्रेड करेंगे। मतलब हम कुछ सर्विसेज प्रोवाइड करेंगे, हम कुछ एक्टिविटीज परफॉर्म करेंगे जिससे वो डिफिकल्टीज को हम रिमूव कर सकते हैं। आई चीज समझ में? तो ऑक्सिलरीज टू ट्रेड देखते क्या होता है। All those activities that facilitate smooth flow of goods from manufacturing centres to the consumption centres are called as auxiliaries to trade. मतलब ये ऐसी एक्टिविटीज है, ये ऐसी एक्टिविटीज है, ये ऐसी सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं जहां पर smooth flow of goods from manufacturing centres to the consumption centres are called as auxiliaries to trade. मतलब जहां पर गुड्स बनाए जाते हैं वो गुड्स को फाइनल कंज्यूमर्स तक पहुंचाने का काम कौन करता है? वहां पर कुछ डिफिकल्टीज आती है, वो डिफिकल्टीज को कौन रिमूव करता है? Auxiliaries to trade. मतलब कुछ सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं ट्रेडर्स को, जिससे वो क्या कर सकते हैं, अपने डिफिकल्टीज को रिमूव कर पाएंगे। मतलब एक स्मूथ फ्लो जहां से गुड्स मैन्युफैक्चर होते हैं जहां तक फाइनल कंज्यूमर्स तक गुड्स पहुंचाए जाते हैं, वहां तक जितनी भी सर्विसेज लगेगी, जितनी भी एक्टिविटीज लगेगी, जितनी भी डिफिकल्टीज होगी, वो डिफिकल्टीज को कौन रिमूव करेगा? Auxiliaries to trade. हमने एक पॉइंट देखा था, है ना, इंडस्ट्रियल सेक्टर का थर्ड पॉइंट देखा था। अगर इंडस्ट्रियल सेक्टर का कौन सा थर्ड सेक्टर था? Tertiary sector. Tertiary sector क्या करता है? सर्विसेज प्रोवाइड करवाता है। किसे? प्राइमरी एंड सेकेंडरी सेक्टर को। बस हम उसी चीज की बात कर रहे हैं कि ऑक्सिलरीज टू ट्रेड भी क्या करेगा, कुछ सर्विसेज प्रोवाइड करेगा जिससे ट्रेडिंग क्या हो जाए, स्मूथ हो जाए। ठीक है, तो कुछ सर्विसेज है। सबसे पहला ट्रांसपोर्ट। ट्रांसपोर्ट का क्या मतलब होता है? ट्रांसपोर्ट का मतलब रहता है the goods are produced at one place but they are demanded over a wide area. Goods एक जगह बनते हैं एंड उसे कंज्यूमर्स तक अलग अलग जगह पर पहुंचाए जाते हैं। ठीक है, so goods are be so goods are to be sent at to different places where they are demanded. Modes of transport facilitates movements of men and materials from one place to another, है ना। गुड्स एक जगह बनाए जाते हैं एंड उसे दूसरी जगह तक पहुंचाया जाता है, कंज्यूमर्स तक पहुंचाया जाता है। तो ये किसकी हेल्प लेगा? किसकी हेल्प लेगा? ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज की हेल्प लेगा, है ना। गुड्स एक जगह बनाए जाते हैं, मतलब एक जगह से दूसरी जगह, दूसरी जगह का, दूसरी जगह तक पहुंचाना कौन करेगा? ये ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज प्रोवाइड करेगा। आई चीज समझ में? फिर सेकंड है वेयर हाउसिंग। वेयर हाउसिंग का क्या मतलब रहता है? गोडाउन्स, है ना, हमने ये बहुत सुने होंगे गोडाउन्स। वेयर हाउसिंग का क्या काम है? गुड्स को स्टोर करके रखना, गुड्स को स्टोर करके रखना, है ना। तो there is a gap between production and consumption. Certain goods are produced throughout the year but consumed only in a particular part of the year. मतलब क्या, कुछ ऐसे गुड्स रहते हैं जो थ्रू आउट the year बनाए जाते हैं लेकिन उसका कंजम्पशन साल में एक ही बार होता है, है ना, पर्टिकुलर पार्ट में होता है। एक साल के पर्टिकुलर पार्ट में हम गुड्स को क्या करते हैं, कंज्यूम करते हैं। लेकिन ये वो गुड्स है जो थ्रू आउट the year बनाया जाता है, तो उसका, उसे क्या करना पड़ता है, हमें उसे कंज्यूम करके रखना पड़ता है, संभाल कर रखना पड़ता है। तो हम किसका सपोर्ट करते, हम किसकी हेल्प लेते हैं? वेयर हाउसिंग की हेल्प लेते हैं। आई चीज समझ में? And vice versa. In the era of mass production storage is indispensable. The goods should be stored carefully from the time they are produced till the time they are sold.
मतलब जब से गुड्स बने उसे बेचने तक उसे क्या करके रखना पड़ता है, स्टोर करके रखना पड़ता है।
फॉर एग्जाम्पल अगर हम वेजिटेबल्स की बात करें या फ्रूट्स की बात करें तो ये क्या वेजिटेबल फ्रूट्स सारे एक ही दिन में बेचे जाते हैं क्या? नहीं, है ना। ये वेजिटेबल फ्रूट्स कौन से नेचर के रहते हैं? पेरिशेबल नेचर के रहते हैं। मतलब क्या, ये एक ही दिन में नहीं बिके जाते, है ना। तो हमें इसे क्या करना पड़ता है? संभाल कर रखना पड़ता है, ऐसी सेफ जगह पर रखना पड़ता है जहां पर ये चीजें खराब ना हो। तो हम किसका सपोर्ट करते हैं, हम किसकी हेल्प लेते हैं? वेयर हाउसिंग की हेल्प लेते हैं, है ना, कोल्ड स्टोरेजेस की हेल्प लेते हैं। क्योंकि अगर हम ठंडी जगह पर हमें वेजिटेबल्स या फ्रूट्स को रखेंगे तो वो चीज खराब नहीं होती, है ना। तो हम किसकी हेल्प लेंगे? स्टोरेज, कोल्ड स्टोरेज की हेल्प लेंगे, कोल्ड स्टोरेज वेयर हाउस की हेल्प लेंगे, है ना। तो वैसे ही जब से गुड्स बनते हैं, है ना, प्रोड्यूस होने से बेचने तक उसे कहां रखा जाता है? स्टोरेज में रखा जाता है। मतलब जब एक बार गुड्स बन गए ना, जब तक वो नहीं बिकेंगे उसे हम किधर रखेंगे? हमारे स्टोरेज, हमारे वेयर हाउस में रखेंगे, स्टोर करके रखेंगे। आई चीज समझ में? पक्का? अगर मैं एक हेल्थ, अगर एक छोटा सा एग्जांपल लूं, जैसे मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है ना, जो बाइक्स मैन्युफैक्चर करती है, जो कार्स मैन्युफैक्चर करती है, वो सारी बाइक्स या कार्स एक ही दिन में बिकती है क्या? नहीं, है ना। वो लोग क्या करते हैं, मैन्युफैक्चर करके रखते हैं, बाइक्स एंड कार्स को बनाकर रखते हैं, लेकिन वो किधर रखते हैं? अपने गोडाउन्स में रखते हैं ना, वेयर हाउसेस में रखते हैं ना, है ना। फिर जब तक वो नहीं बिकेगी तब तक उन्हें वो चीज को स्टोर कर, करके रखना पड़ेगा। जब वो चीज को बेचने के लिए निकालेंगे तो वो वेयर हाउस से निकालेंगे एंड अपने कंज्यूमर्स तक पहुंचाएंगे। आई चीज समझ में? तो वेयर हाउस क्या है? गोडाउन है जहां पर गुड्स को क्या करके रखा जाता है, स्टोर करके रखा जाता है, ठीक है। Special arrangements must be made to prevent the losses या डैमेजेस। स्पेशल अरेंजमेंट्स करके रखना पड़ेगा जिससे हमारे गुड्स डैमेज ना हो। अभी मैंने एक एग्जांपल दिया वेजिटेबल्स का। वेजिटेबल्स को कहां पर स्टोर करके रखना पड़ेगा? कोल्ड स्टोरेज वेयर हाउस में। तो हमें एक स्पेशल अरेंजमेंट करनी पड़ेगी जहां पर ठंडी जगह हो, है ना, जहां पर हम हमारे वेजिटेबल्स को स्टोर करके रख सके, जहां पर खराब ना हो वो सब्जियां, वो फ्रूट्स खराब ना हो, ठीक है। Warehouses are also called called as godowns. Price is the maintained at a reasonable level and there is a continuous supply of goods and services. कुछ वेयरहाउस गवर्नमेंट के रहते हैं, कुछ वेयरहाउस प्राइवेट सेक्टर्स के हाथ में है। जो गवर्नमेंट के वेयरहाउस है वहां पर रीजनेबल प्राइसेस रहते हैं एंड कुछ प्राइवेट्स है जो ज्यादा चार्जेस करते हैं, ठीक है। आई चीज समझ में? तो ये क्या कर रहे हैं, ट्रेड को सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं ना। जो इंसान ट्रेड कर रहा है, जो इंसान गुड्स प्रोड्यूस कर रहा है, अगर उसके पास स्टोर करने की फैसिलिटीज नहीं है, जब तक उसके गुड्स नहीं बिकते तब तक उसे स्टोर करके रखना पड़ेगा। तो ये फैसिलिटीज कौन प्रोवाइड करवाता है? वेयर हाउसिंग प्रोवाइड करवाता है। वैसे ही थर्ड पॉइंट कौन सा है? इंश्योरेंस। इंश्योरेंस इंश्योरेंस कब निकाला जाता है? जब रिस्क रहती है। हमने देखा था कि अगर हम बिजनेस कर रहे हैं तो हमारे बिजनेस में रिस्क बहुत ज्यादा रहती है, है ना। हमारे बिजनेस में क्या रहती है? रिस्क रहती है।
तो वो रिस्क को रिड्यूस करने के लिए हम क्या करते हैं, इंश्योरेंस निकालते हैं। वो रिस्क को कम करने के लिए क्या करते हैं, हम इंश्योरेंस निकालते हैं। हमारे बिजनेस में बहुत से रिस्क होते हैं, मतलब क्या, हमारे कुछ अनफेवरेबल या अनडिजायरेबल इवेंट्स की वजह से हमें बिजनेस में नुकसान हो सकता है ना। हमारे कुछ ऐसे एक्टिविटीज हो गई जिससे हमारे बिजनेस को नुकसान हो सकता है, लेकिन कुछ ऐसे फैक्टर्स भी रहते हैं जो हमारे कंट्रोल में नहीं रहते, एक बिजनेसमैन के कंट्रोल में नहीं रहते, लेकिन वो रिस्क को भी तो रिड्यूस करना पड़ेगा ना। हम रिस्क को पूरा अवॉइड ही नहीं कर सकते है ना, लेकिन हाँ कुछ हद तक हम उसे क्या कर सकते हैं, मिनिमाइज कर सकते हैं। तो वो रिस्क को कम करने के लिए हम क्या करते हैं, इंश्योरेंस करवाते हैं हमारे गुड्स का। एक एग्जांपल लेता हूं, अगर हमें एक बिजनेस स्टार्टअप करना है, हमें बहुत बड़े प्लांट की जरूरत है, मशीन्स की जरूरत है, जो हम इंपोर्ट करवा रहे हैं फॉरेन से, है ना। अगर हम इंपोर्ट करवा रहे हैं, फॉर एग्जांपल अगर हम बाय सी वेज इंपोर्ट करवा रहे हैं, है ना, बड़ी सी शिप में हम इंपोर्ट करवा रहे हैं, तो वो शिप हो सकता है बीच में डूब जाए, हो सकता है कुछ नेचुरल कैलेमिटीज की वजह से वो हमारी शिप डूब जाए, हमारी मशीन डूब जाएगी, जिससे हमें बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा। तो उसे, वो रिस्क को कम करने के लिए हम क्या करवाएंगे, हमारे मशीन का इंश्योरेंस करवाएंगे कि अगर गलती से वो शिप इंडिया आते आते अगर डूब जाती है तो हम उस मशीन जो हमने इंश्योरेंस करवाए थे, हम वो रिस्क का हम क्या कर पाए, क्लेम कर पाए, है ना। हमारा रिस्क तो होगा, थोड़ा सा तो होगा, लेकिन हम हमारे रिस्क को थोड़ा सा तो कम कर पाएंगे, थोड़ा सा तो रिड्यूस कर पाएंगे, इसलिए हम इंश्योरेंस करवाते हैं। These are various risks involved in the business. These goods may be destroyed while in the production process. ये गुड्स या तो प्रोडक्शन प्रोसेस में भी डिस्ट्रॉय हो सकते हैं, और in the transit due to accidents, और in the storage due to fire और थेफ्ट। हो सकता है या तो प्रोडक्शन प्रोसेस में गुड्स खराब हो जाए, हो सकता है या तो ट्रांजिट में खराब हो जाए। ट्रांजिट मतलब एक जगह से दूसरी जगह तक, जगह तक पहुंचाए जाने में वहां पर कुछ रिस्क है तो, या तो एक्सीडेंट्स हो जाए, है ना। अगर एक ट्रक दूसरी जगह लेके जा रही है गुड्स को, हो सकता है बीच में उसका एक्सीडेंट हो जाए, आई चीज समझ में। या तो जो हमने गुड्स को स्टोर करके रखा है या तो जल जाए या तो चोरी हो जाए वहां से। तो इस, इस सारे डर से, ये सारे रिस्क से हम क्या करते हैं, इंश्योरेंस निकलवाते हैं हमारे गुड्स का। The businessman would like to cover this risk. Insurance company comes to their rescue. They undertake to compensate the loss suffered due to such risk. The businessman has to insure his goods and pay premium regularly. जब हम हमारे गुड्स का इंश्योरेंस करवाते हैं तो हम क्या पे करते हैं, प्रीमियम पे करते हैं रेगुलर बेसिस पर, ठीक है। Risk can not be avoided completely. हम हमारे रिस्क को कंप्लीटली अवॉइड नहीं कर सकते, लेकिन जहां तक हो सकता है हमारे रिस्क को हम कम कर पाएंगे। उसके लिए हम क्या करवाते हैं, इंश्योरेंस निकलवाते हैं।
ठीक है। फिर फोर्थ पॉइंट क्या है, बैंकिंग। बैंकिंग, अगर हमें बिजनेस को स्टार्ट करना है तो हमें लार्ज कैपिटल की रिक्वायरमेंट रहती है, है ना। अगर हमें गुड्स खरीदने हैं तो भी हमें कैपिटल की रिक्वायरमेंट रहती है, लेकिन ये कैपिटल फैसिलिटीज कौन प्रोवाइड करवाता है, बैंकिंग सेक्टर प्रोवाइड करवाता है, है ना, ठीक है। We require money to start the business and to run smoothly. Bank supports money, adequate funds can be obtained from the bank. Bank provides loan, overdraft, cash credit etcetera to businessman. Bank also provides many services like checks, drafts, debit card, credit cards, online transactions. It helps the trader to carry business activities smoothly. Banking क्या प्रोवाइड करवाता है, पैसे प्रोवाइड करवाता है, लोन्स प्रोवाइड करवाता है, जिससे हम हमारे बिजनेस की एक्टिविटीज को स्मूथफुली रन करवा पाए। आया समझ में? फिर फिफ्थ पॉइंट है एडवर्टाइजिंग। अगर हम बिजनेस कर रहे हैं ना तो एडवर्टाइजिंग बहुत ज्यादा जरूरी है, जिससे हम हमारे कंज्यूमर्स तक इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करवा सकते हैं, हमारे प्रोडक्ट्स के बारे में हम उन्हें इंफॉर्म करवा सकते हैं, ठीक है। Advertising is an effective aid in selling the goods. The producers communicates all information about the goods and services to create a strong desire in consumers to buy the products. Advertising अगर हम करवाएंगे ना तो कंज्यूमर्स के माइंड में एक इफेक्ट क्रिएट करता है। फॉर एग्जाम्पल, हम टीवी में देखते हैं कि बहुत सारी एड्स आती है, है ना, कुछ ऐसी भी एड्स रहती है जिसे देखकर हमें वो चीज को खरीदने की इच्छा हो जाती है। बहुत बार देखा होगा आपने। तो वो क्या एक मार्केटिंग स्ट्रेटेजी है, वो एक क्या मार्केटिंग स्ट्रेटेजी है जिससे वो कंपनी अपने गुड्स को क्या कर रही है, सेल कर रही है, कंज्यूमर्स तक पहुंचा रही है with the help of advertising. ये सबसे बड़ा पॉइंट है ना, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर हमारे सेल को इंक्रीज करवाना है ना तो एडवर्टाइजमेंट इज द मस्ट, बहुत जरूरी है अगर हमारे सेल्स को इंक्रीज करवाना है, ठीक है। It can be carried in different ways, it can be indoor and outdoor. Communication with the people when they are in their homes is called indoor advertisements. आपने देखा होगा हमारे घर पर बहुत सारे लोग आते हैं ना, जो लोग मार्केटिंग करते हैं हमारे घर पर आते हैं, सर ये प्रोडक्ट लो, मैम ये प्रोडक्ट लो, बहुत अच्छा है। ये क्या कर रहे हैं, एडवर्टाइजिंग तो कर रहे हैं। एडवर्टाइजिंग इंडोर भी हो सकती है एंड आउटडोर भी हो सकती है। For example newspaper, radios, television etcetera, है ना। Communicating with people when they go out from their homes is called outdoor advertisements, outdoor, outdoor advertising, posters, hoardings at prominent places, neon signboards and etc.
ठीक है, सिक्स्थ पॉइंट है mercantile agents. Consumers are scattered over a wide area. हमारे जो कंज्यूमर्स रहते हैं वो स्कैटर्ड रहते हैं, एक ही जगह पर कंज्यूमर्स रहते हैं क्या? नहीं, कुछ कंज्यूमर्स कुछ डिफरेंट स्टेट से रहते हैं, कुछ कंज्यूमर्स कुछ डिफरेंट स्टेट्स से, है ना। हमें सारे कंज्यूमर्स की नीड्स एंड वांट्स को सेटिस्फाई करवाना है, तो हमारे प्रोडक्ट्स को हमें हर एक जगह सप्लाई करवाना पड़ेगा, हर एक कंज्यूमर्स तक पहुंचाना पड़ेगा। तो हम किसकी हेल्प लेंगे, है ना? तो किसकी हेल्प लेंगे? मर्केंटाइल एजेंट्स की। आपने देखा होगा जब आप अमेज़न से ऑर्डर करते हो तो क्या वो खुद वो ऑर्गेनाइजेशन आपके घर पर वो प्रोडक्ट को डिलीवरी करने आता है क्या? नहीं, कौन करने आता है? कोई एजेंट वो गुड्स की डिलीवरी करने आता है। मतलब वो ऑर्गेनाइजेशन किसकी हेल्प ले रहा है? एजेंट की हेल्प कर रहा है, जो गुड्स को कलेक्ट करके हमारे डोर स्टेप तक रखने आता है, हमें देने आता है। ठीक है, Customers are scattered over a wide area. It is not possible for seller to contact the customers. This difficulty is solved by the mercantile agents. The bridge, the gap between the buyer and the seller, brokers, estate agents and etc. are some examples of mercantile agents. आया क्या समझ में? पक्का कि नहीं? ठीक है, फिर लास्ट पॉइंट है हमारा कम्युनिकेशन। कम्युनिकेशन मतलब क्या? In today's world there is information explosion. The information has to be communicated. There is a need of communication facilitating the traders, producers and consumers to exchange information with one another. Various means of communica-, communication such as cell phones, postal services, emails, etc. are made available. अगर हम बिजनेस कर रहे हैं ना, तो हमें कम्युनिकेशन करना बहुत जरूरी है। विदाउट कम्युनिकेशन बहुत सारे कंफ्लिक्ट्स पैदा हो सकते हैं, मतलब बहुत सारे मिसअंडरस्टैंडिंग्स हो सकती है बायर्स एंड सेलर्स के बीच में। इसलिए कम्युनिकेशन होना बहुत जरूरी है। एक सेलर ने बायर को जो प्रोडक्ट सेल कर रहा है उसके बारे में कम्युनिकेट करना बहुत जरूरी है कि ये प्रोडक्ट क्या है, है ना, कुछ उसके इफेक्ट्स, कुछ साइड इफेक्ट्स क्या है, ये बताना बहुत जरूरी है। वो प्रोडक्ट के बारे में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करवाना बहुत जरूरी है, है ना। इसलिए बायर्स एंड सेलर्स के बीच में कम्युनिकेशन होना बहुत जरूरी है। ठीक है, तो ये क्या थे हमारे कुछ ऑक्सिलरीज टू ट्रेड थे, जिसकी हेल्प से हम क्या कर सकते हैं, हमारे ट्रेडिंग में जितनी भी डिफिकल्टीज होती है वो सारी डिफिकल्टीज को हम क्या कर पाएंगे, सॉल्व कर पाएंगे with the help of this services. इसे क्या कहते हैं, ऑक्सिलरीज टू ट्रेड। आए क्या समझ में? हमारा चैप्टर यही खत्म होता है, लेकिन हम हमारे नेक्स्ट लेक्चर में क्या करेंगे, हम चैप्टर वन की एक्सरसाइज को सॉल्व करेंगे एंड हम चैप्टर वन के कुछ क्वेश्चन एंड आंसर्स को डिस्कस करेंगे, है ना। फुल एक्सरसाइज को हम सॉल्व करेंगे एंड क्वेश्चन एंड आंसर्स को हम क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो एक बार इस लेक्चर को वाइंड अप करने से पहले सबसे पहले हम रिवाइज कर लेते हैं कि हमने इस लेक्चर में पढ़ा क्या है। हमने पढ़ा था classification of business activities. Business activities को दो हिस्सों में बांटा गया है, एक रहता है ट्रेड एंड एक रहता है सॉरी एक रहती है इंडस्ट्री एंड एक रहता है कॉमर्स। इंडस्ट्री क्या काम करती है, प्रोडक्शन का, रॉ मटेरियल्स को फिनिश गुड्स में कन्वर्ट करती है। कॉमर्स क्या करती है, वो गुड्स जो इंडस्ट्रीज बनाती है उसे क्या करती है, डिस्ट्रीब्यूट करती है। इंडस्ट्री को तीन हिस्सों में बांटा गया, पहला है primary sector, secondary sector, tertiary sector. Primary sector किसके ऊपर डिपेंड करता है, nature and natural resources. Primary sector में अगर हमें काम करना है तो हमारे पास कितने ऑप्शंस अवेलेबल है, तीन, agricultural, extractive and genetic. Secondary किसके ऊपर डिपेंड करती है, प्राइमरी। क्यों? क्योंकि रॉ मटेरियल कौन प्रोवाइड करवाता है, प्राइमरी एंड सेकेंडरी का क्या काम रहता है, फिनिश रॉ मटेरियल्स को किसमें कन्वर्ट करना, फिनिश गुड्स में कन्वर्ट करना। अगर हमें सेकेंडरी में काम करना है तो हमारे पास कितने ऑप्शंस अवेलेबल है, पहला manufacturing, second construction. And tertiary industries क्या करती है, सर्विसेज प्रोवाइड करती है किसे, प्राइमरी एंड सेकेंडरी सेक्टर को। फिर हमने देखा था कि कॉमर्स, कॉमर्स क्या होता है, क्या करता है, गुड्स को डिस्ट्रीब्यूट करता है। जो इंडस्ट्रीज गुड्स को बनाती है वो गुड्स को लेकर कंज्यूमर्स तक पहुंचाना किसका काम है, कॉमर्स का काम है, ठीक है। कॉमर्स में अगर हमें काम करना है तो हमारे पास दो ऑप्शंस अवेलेबल है, पहला है ट्रेड एंड दूसरा है ऑक्सिलरीज टू ट्रेड। अगर हमें ट्रेड करना है तो हमारे पास दो ऑप्शंस अवेलेबल रहते हैं, या तो होम ट्रेड करो या तो फॉरेन ट्रेड करो। होम ट्रेड मतलब within the country, foreign trade बोले तो across the country. Home trade करते तो हमारे पास दो ऑप्शंस अवेलेबल रहते हैं, पहला रहता है होलसेल एंड सेकंड रहता है रिटेल। अगर हम फॉरेन ट्रेड की बात करें हमारे पास तीन ऑप्शंस रहते हैं, या तो इंपोर्ट करो, एक्सपोर्ट करो या तो री एक्सपोर्ट करो। सेकंड ऑप्शन अवेलेबल है ऑक्सिलरीज टू ट्रेड, मतलब क्या, जो लोग ट्रेडिंग कर रहे हैं उन्हें सपोर्ट करो with the help of services, कुछ सर्विसेज प्रोवाइड करो जिससे उनकी डिफिकल्टीज क्या हो जाए, कम हो जाए। कुछ हमने देखे थे सर्विसेज, पहले transport, warehousing, insurance, banking, advertising, mercantile agents, communication and etcetera. आई चीज समझ में? तो इंडस्ट्री एंड कॉमर्स क्या है, बिजनेस के पार्ट्स है, ठीक है। Industry is concerned with production and commerce is concerned with the distribution of goods and services. आया समझ में? तो आज के लेक्चर को हम यही वाइंड अप करते हैं, नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे। हम नेक्स्ट लेक्चर में क्या करने वाले हैं, चैप्टर वन की एक्सरसाइज एंड कुछ क्वेश्चन आंसर्स को हम डिस्कस करेंगे। तब तक आप ये चैप्टर वन को बहुत अच्छे से पढ़कर रखिए, ठीक है। सो, आज के लेक्चर को हम यही वाइंड अप करते हैं। So thank you.